लोकसब चुनावों से पहले EVM के मुद्दे ने फिर तूल पकड़ लिया है। खासकर EVM की चोरी की खबरों से विपक्ष के आरोप और तेज हो गए है। विपक्ष का आरोप है कि EVM के माध्यम से वोटिंग में गरबड़ी की जा रही है। पहीं वोटिंग निश्पक्ष नहीं हो रही। और अब एक बार फिर कॉंग्रेस नेता दिगवजस सिंग ने चुनाव आयोग से EVM को लेकर कुछ बाते उठाई हैं जिससे चुनाव आयोग सवालों के घेरे में आ गया है। तो क्या सवाल उठाया है कॉंग्रेस ने चुनाव आयो को लेकर देखते हैं इस रिपोर्ट में। कॉंग्रेस समेट पूरा विपक्ष लगतार चुनाव आयोग से EVM के मुद्दे पर सवाल कर रहा है। लेकिन चुनाव आयोग विपक्ष के सवालों को नजर अंदाज कर रहा है। इसी कड़ी में एक बर फिर कॉंग्रेस नेता दिगविजे सिंग ने लोगसभा चुनाव से पहले चुनाव आयोग से मद्दान को लेकर सवाल उठाये हैं। कॉंग्रेस नेता दिगविजे सिंग ने पियम मोधी को चुनावती देते हुए अपने सोशल मीडिया एक्सपर पोस्ट करते हुए लिखा। पड़ेगा। इसलिए माननिय प्रधान मंत्री जी आप तो इतने शक्तिशाली हैं लोगप्रिय हैं तो मद्दान बैलेट पेपर से कराने से क्यूं ढरते हैं। चुनौती स्विकार करिए और बिना EVM के 2024 का लोगसभा का चुनाव बैलेट पेपर से कराईए। पाकिस्तान भी अब EVM छोड़कर बैलेट पेपर पर आ गया है। आपको बता दे अभी कुछ दिन पहले एक खबर आई थी जिसमें ये खुलासा हुआ था कि 2024 का लोगसभा चुनाव EVM की जगा बैलेट पेपर से कराए। हाला कि ये कोई पहला मौका नहीं है जब दिगविजे सिंग ने EVM को लेकर सवाल उठाए हो। इससे पहले कई मौकों पर दिगविजे सिंग ने चुनाव आयोक से EVM के मुद्दे पर सवाल किये है। अब देखने वाली बात होगी पीम मोधी दिगविजे सिंगी चुनावती को स्विकार करते हैं या नहीं। डीवी लाइफ की रेपोर्ट